हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ आरजे सनी और आपके लिए लेके आई हूँ सुप्रिया सिंह की कहानी Kiranj का दूसरा भाग। उस दिन बहुत बेचैन रही, क्या करूँ कुछ समझ नहीं आ रहा था। जाने क्यों उसकी वो आंखें मुझे बार बार याद आ रही थी। उस दिन के बाद तरुण भी कतराने लगे थे। मेरी जिद, गुस्सा सब पता नहीं कहाँ खो गया था। पूरा पूरा दिन तरुण के इंतज़ार में बीतने लगा। उसकी एक झलक देखने के लिए नज़र बेचैन रहती, मौका ढूंढती किस तरह तरुण के लिए कुछ करूं। कभी किचन में पैर ना रखने वाली मैं अब माँ से जिद करके नई नई डिश बनाना सीखने लगी। किसी तरह से तरुण को खिलाने की कोशिश करती। उसके कॉलेज जाने के बाद उसके गंदे कपड़े धोना, कभी-कभी उसके सामान में 500 तो कभी हज़ार रुपए छुपाकर सोचती कि बहुत बड़ा काम कर दिया। बिना ये सोचे कि तरुण पर इन सब बातों का क्या असर हो रहा है। मैं मन ही मन खुश हो जाती। यहाँ तक कि अपनी सहेली से बात करके उसकी जॉब एक कोचिंग में लगवा दी। मेरे गर्वित मन को सुकून मिलता कि तरुण की मदद कर रही हूँ। ये सिलसिला आगे भी चलता अगर वो वाकया ना हुआ होता। मौसी की बेटी की शादी में हम सब लखनऊ जा रहे थे। जब मेरी मुलाकात मेरी उसी सहेली सीमा से ट्रेन में हुई। इधर उधर की बात के बाद वो बोली, यार क्या बंदा दिलाया है, कसम से। अगर चिराग लेकर भी ढूंढती तो बिना सैलरी के काम करने वाला कोई मिलता है आज के टाइम में। बिना सैलरी मतलब? मतलब ये कि उस आदमी ने एक भी रुपया नहीं लिया मेरे से। बोला, ये तो मैं केवल सुमेधा जी के कहने पे कर रहा हूँ। मेरे पैरों तले ज़मीन खिसक गई। जिस जॉब के लिए खुद को महान मान रही थी, उसको वो मेरी खातिर बिना पैसे के लिए कर रहा था। जी किया जाकर एक थप्पड़ लगाऊं पागल को। आगे के दो दिन शादी की गहमा गहमी में बीत गए, पर रह रहकर तरुण याद आ रहा था। वापसी में लखनऊ कानपुर से इतना दूर कभी नहीं लग रहा था। नवंबर का महीना था। हल्की सी धूप मन को सुकून दे रही थी। तभी अचानक से आकाश में बादल छा गए। हल्की सी बारिश तेज होने लगी थी। मैं माँ के साथ जल्दी से ऑटो कर घर पहुंची थी। नज़रें अभी भी तरुण को खोज रही थी, पर तरुण शायद अभी कॉलेज से आया ही नहीं था। खुद की बेसब्री पर गुस्सा आने लगा था। तभी किसी के सीढ़ियां चढ़ने की आवाज़ आई। तरुण ही होगा सोचकर भागी जल्दी से। उसके साथ कोई लड़की थी। दोनों हंस हंस कर बातें कर रहे थे। मेरा गुस्सा सातवें आसमान पर पहुंच चुका था।
उसकी हिम्मत कैसे हुई मेरे घर में लड़की लाने की? आने दो पापा को, धक्के मार कर बाहर निकलवाती हूँ। मैं पागलों की तरह बड़बड़ा रही थी और पूरे बरामदे में इधर से उधर चक्कर काट रही थी। समझ नहीं आ रहा था कि इतना गुस्सा किस बात पर आ रहा है। इस पर कि वो उसे मिला नहीं था या इस बात पर कि वो किसी दूसरी लड़की के साथ था, पर वो किसी के भी साथ रहे, उससे क्या लेना देना। तेज़ी से सीढ़ी चढ़ती हुई मैं उसके रूम की तरफ़ चल दी। ये तमीज़ भी भूल चुकी थी कि वो किसी के साथ था और वो लोग क्या सोचेंगे, कोई परवाह नहीं थी। रूम का दरवाज़ा हल्का सा खुला था। उन दोनों के बातें करने के स्वर बहुत धीमे से थे। एक झटके से मैं रूम में दाखिल हुई। तरुण लेटा था और वो बड़े प्यार से उसका सर दबा रही थी। इसके आगे देखने की हिम्मत नहीं थी। तेज़ी से सॉरी बोलकर भागी वहाँ से। तरुण मेरे पीछे भागा, पर तब तक मैंने खुद को अपने रूम में कैद कर लिया था। याद नहीं कितने दिन मैं अपने रूम में बंद रही। माँ, पापा सब आवाज़ें लगाते रहे। मैं किसी की आवाज़ नहीं सुनना चाहती थी। मुझे खुद समझ नहीं आ रहा था कि क्या हुआ है, क्यों मुझे इतना रोना आ रहा है, क्यों तरुण को किसी और के साथ देखकर मेरी जान निकली जा रही है। कब तक खुद की आवाज़ नहीं सुनती। हाँ, करती हूँ। मैं तरुण से प्यार, बहुत प्यार करती हूँ, पर उसको क्या, वो तो किसी और के साथ खुश है ना। कभी नहीं बताऊँगी उसको कि वो मेरी ज़िंदगी है। मैं कब भूख, प्यास और तनाव से बेहाल बेसुध हो गई थी, पता नहीं चला। होश आया तो खुद को हॉस्पिटल के बेड पर पाया। माँ मेरे पास बैठी थी। अब मेरे लिए मुश्किल था माँ की बातों का जवाब देना, पर वो माँ थी, उसके लिए मैं हर सवाल से ऊपर थी। अपने सीने से लगा कर रो पड़ी। बिट्टू, तुझे कुछ हो जाता तो हम क्या करते, ये सोचा है तूने? वो तो भला हो तरुण का, जिसने दरवाज़ा तोड़कर तुझे बाहर निकाला और हॉस्पिटल ले आया। तरुण का नाम सुनकर मन के घाव हरे हो गए। क्यों किया ये एहसान? मरने देता ना मुझको, उसका क्या? माँ, मुझे घर जाना है। अभी आपने क्यों किसी का एहसान लिया? बड़ी मुश्किल से बोल पाई। हिचकी भर आई थी रोते रोते। पर जिसके लिए रो रही थी वो तो मज़े ले रहा होगा ना किसी और के साथ।
शाम का समय था जब वो लड़की के साथ हॉस्पिटल के रूम में आया। आते ही वो लड़की माँ के गले लग गई। ओहो, तो माँ भी जानती है इसको। मेरे कुछ सोचने से पहले माँ बोली, बिट्टो इससे मिलो, ये है तरुण की बहन प्रिया। तरुण की बहन? तो ये बहन है और मैं समझ नहीं आ रहा था कि इस फीलिंग को क्या नाम दूं। मैंने प्रिया का हाथ पकड़कर उसे गले से लगा लिया। मैं खुश थी, बहुत खुश, इतना कि पूछो मत। आप ठीक तो है ना? आपने हम सबको डरा दिया था। तरुण और आपके मम्मी पापा सब उस दिन से ना सोए हैं, ना ही किसी ने ठीक से कुछ खाया है। क्या हुआ था आपको? प्रिया सवाल पूछे जा रही थी और मैं अपनी मूर्खता पर शर्मिंदा सी नजरें झुकाए बैठी हुई थी। तरुण की आंखों में देखने की हिम्मत नहीं थी। तभी माँ और प्रिया उठ खड़े हुए। बिट्टू, मैं और प्रिया घर जा रहे हैं, तेरे लिए खिचड़ी बना लाएं? तुझे कुछ चाहिए हो तो बोल। मैं क्या कहती माँ से, जो चाहिए था वो तो सामने ही बैठा था। माँ और प्रिया चले गए। मेरा दिल तेज़ी से धड़क रहा था। तरुण मेरे पास था और हम बिल्कुल अकेले थे। मैं कुछ बोलती इससे पहले तरुण ने मुझे अपनी बाहों में ज़ोर से भींच लिया। हम दोनों कितनी देर तक एक दूसरे से लिपट कर रोते रहे पता नहीं। पागल, तुझे कुछ हो जाता तो? सोचा है मैं कैसे जीता? दो दिन सुम्मी, पूरे दो दिन में हिला भी नहीं हूँ। उस दरवाजे से जान निकाल दी थी तूने मेरी। पहली बार आज उसने मुझे सुम्मी बुलाया। जानती हो सुम्मी, मैं दीदी से तुम्हारे बारे में ही बात कर रहा था जब तुम रूम में आई। कुछ बोलने का मौका ही नहीं दिया। मैं कितना डर गया था पता है तुम्हें? सुम्मी, तुम कुछ बोलो, इससे पहले मैं तुमसे बोलना चाहता हूँ। सुम्मी, मैं तुमसे बेहद प्यार करता हूँ। मैं ज़िंदगी भर के लिए तुम्हें अपने लिए मांगता हूँ। डरता था कि मेरे पास तुम्हें देने को कुछ भी नहीं है, तुम कहीं मना न कर दो, पर अब जानता हूँ कि तुम मुझे हर हाल में अपना लोगी, मेरा साथ दोगी ना? तरुण, मेरे प्यार को इतना हल्का मत समझो। मुझे बस तुम चाहिए, जिस हाल में रखोगे रह लूँगी, पर मुझे अपने से अलग मत करना। मैं सिसकती रही उसकी बाहों में।
मैं उसके अंक में बहुत देर तक सिमटी रही। अपने अधरों की मोहर उसने मेरे माथे पर लगा दी। बाहर हल्की सी सर्दी भरी शाम को डूबने की जल्दी थी। सूरज अपनी संध्या को आगोश में लेकर अस्त हो रहा था और मैं तरुण के सीने में अपना मुँह छिपाए सारी दुनिया से बेखबर थी। क्या सुमेधा की किस्मत में तरुण का प्यार हमेशा को था? क्या हुआ जिसने इन दोनों को अलग कर दिया? इतना प्यार करने के बाद भी सुमेधा किसी और से शादी करने को कैसे तैयार हो गई? जानिए इस कहानी के अगले अंक में।